हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात कर रहे हैं geography के बारे में। भूगोल कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है और बहुत इंटरेस्टिंग भी। तो ये बात कर लेते हैं कि geography बना है दो शब्दों से ग्रीक के, जिनका नाम है जियो एंड ग्राफोस। जियो का मतलब होता है अर्थ, ग्राफोस का मतलब होता है डिस्क्रिप्शन। मीन्स जब आप विस्तृत रूप से जानकारी अध्ययन करते हैं गहन पृथ्वी के बारे में, तो उसे कह देंगे geography. Geography को तीन सेगमेंट में डिवाइड किया गया कि अगर आप इंटीरियर ऑफ अर्थ की पढ़ाई करते हैं तो उसको बोलते हैं जियोलॉजी। अगर आप सतह के बारे में बात कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, तो उसको बोलेंगे जियोमॉर्फोलॉजी। अगर आप वातावरण के बारे में बात करेंगे, एटमॉस्फेयर के बारे में बात करेंगे पृथ्वी के चारों तरफ, तो उसको बोलेंगे क्लाइमेटोलॉजी। और अगर आप बात करते हैं यूनिवर्स की, ब्रह्मांड की, तो उसको बोलेंगे कॉस्मोलॉजी। जनक कौन है geography का? एक किताब लिखी गई ज्योग्राफिया, किसने लिखी? एरिस्टोथाइनस में, और इन्हीं को बोल दिया गया कि ये जनक हैं geography के। हालांकि विवादास्पद है क्योंकि हिकेटस एक पर्सनैलिटी है, उन्हें भी कहा जाता है कि ये भी geography के जनक हैं, लेकिन जो बहुत ऑथेंटिक किताबें हैं उनमें लिखा हुआ है कि किताब लिखी गई geography और लिखी किसने? एरिस्टोथाइनस ने, तो उन्हीं को जनक बनाया गया। ठीक है, आगे चलते हैं कि पृथ्वी पर है क्या। तो पृथ्वी पर है लैंड मासेस और पानी, वाटर, या तो ज़मीन है या फिर पानी है। तो डेफिनेटली जब ज़मीन है तो अलग-अलग देश हैं, अलग-अलग देश हैं, उनके अलग-अलग मानचित्र हैं, मैप है। तो जो मैप बनाने का तरीका है, टेक्निक है, उसको बोलते हैं कैरेटोग्राफी। कौन लाया ये टेक्निक, जनक कौन है इसका? तो वो है एनेक्सीमेंडर। ठीक है, अब जब इतने सारे देश हैं, उनके इतने सारे मानचित्र हैं, तो उन्हें, अ, उनका कलेक्शन भी किया गया होगा, उनको संग्रहित किया गया होगा। तो जो उनको संग्रहित करते हैं उस किताब को बोला जाता है एटलस। ये शब्द किसने पहली बार इस्तेमाल किया? ग्रेडियस ने। और एटलस पहली बार बनाई किसने, जनक कौन है इसका? तो वो है अब्राहम ऑर्टीलियस। ठीक है, आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे कि ठीक है पृथ्वी किस आकार की है। तो पृथ्वी स्फेरिकल नहीं है, बॉल के आकार की नहीं है, वो अपने ध्रुव पे यानी कि पोल्स पे चपटी है, तो उसको बोलते हैं जियोइड। देखिए कोशिश करूंगा समझाने की, जैसे संतरा है तो ये दोनों तरफ से चपटा है, नीचे से भी चपटा है और ऊपर से भी, तो जो ये वाली शेप होती है ये स्फेरिकल नहीं है, इसको बोलेंगे जियोइड। ठीक है, इसी में आगे बढ़ते हैं। तो हमारी जो पृथ्वी है उसका जो मॉडल बनाया गया उसको बोला गया ग्लोब। किसने बनाया? ये बनाया 1492 में मार्टिन बेहम ने। ठीक है, इसमें आगे जानकारी देते हैं तो आपको बता दूं कि दुनिया का सबसे बड़ा ग्लोब जिसका नाम है यूनिस्फेयर, वो है न्यूयॉर्क में प्लेस्ड। और अगर हम बात करें सबसे बड़े मूविंग ग्लोब के बारे में तो वो है यूएसए में, उसका नाम है अर्था।
इस पे बेसिकली दो तरीके की लाइन भी दिखाई देती है, एक लेटीट्यूड है, एक लॉन्गिट्यूड है, ठीक है। एक देश के बारे में बताती है, देशांतर है, एक अक्षांक है। आगे बढ़े इसमें तो हम बात करेंगे कि जो महाद्वीप हैं या महासागर हैं उनके क्या नाम हैं, कितने हैं। तो महासागर की बात करें तो पांच महासागर हैं, Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean, Southern Ocean और ऊपर है आर्टिक ओशन। बात क्लियर है आपको? अगर हम बात करेंगे महाद्वीपों की एरिया के हिसाब से कि कौन सा बड़ा है क्रम में और कौन सा छोटा, तो सबसे बड़ा एरिया के बेसिस पे महाद्वीप कॉन्टिनेंट है एशिया, फिर है अफ्रीका, फिर Northern America, Southern America, Europe, Antarctica, Australia. ठीक है, अगर हम बात करेंगे पॉपुलेशन के बेसिस पे तो सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट जिसकी पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा है वो है एशिया, दूसरे नंबर पे आता है अफ्रीका, तीसरे नंबर पे आता है यूरोप, फिर North America, South America, Australia और आखिरी में आता है एंटार्क्टिका। और एंटार्क्टिका को दुनिया का सबसे बड़ा शीत मरुस्थल भी कहा जाता है। तो आशा करता हूँ ये information जो हमने शुरू की है आज geography के लिए, ये आपके लिए यूज़फुल रही होगी। अगर आपको लगता है और आप आगे और भी facts जानना चाहते हैं और बेहतर तरीके से geography पढ़ना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल से जुड़िए, हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और stay tuned for more interesting videos on geography and other aspects of competitive examinations. Thank you. जय हिंद, जय भारत।